हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ जो आपको South Scorpions versus Victoria women के बीच में यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन वुमेन्स ओडीडी से जो आपको फर्स्ट मैच खिलाया था दिखेगा। इस मैच के बारे में गाइस आज के इस वीडियो में आपको सारा कुछ जानने को मिलेगा, ठीक है। दोनों टीम का हम प्लेइंग इलेवन डिस्कस करेंगे, लास्ट सीजन का स्टैट्स डिस्कस करेंगे। कमाल की गाइस आपको इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो आप बस गाइस वीडियो में बने रहें। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइज़ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आपको अपने टेलीग्राम में जाना है और सर्च करना है at the rate S K eleven expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा। उसके बाद गाइज़ आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा जिसमें ऑलरेडी चौंतीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन हो चुके हैं, तो आप भी ज़्यादा लेट ना हो, जितना जल्दी हो सके हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें, क्योंकि जो फाइनल टीम अपडेट रहती है गाइस वही मैच डिसाइड करती है, ठीक है। और फाइनल टीम अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलने वाली है, ठीक है। तो ये बात का आप ध्यान रखें। बाकी चलिए गाइज़ यहाँ पर हम मैच की एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम साउथ ऑस्ट्रेलियन स्कॉर्पियंस वुमेन के यहाँ पर प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो इनके लिए गाइज आपको ब्रिजेट पैटरसन के साथ ईमा डे ब्राउगे ओपनिंग करती दिख सकती है, वन वन डाउन आ सकती है जोसेफाइन डो, डोले, ठीक है। टू डाउन पर तहेलिया मैग्रा, थ्री डाउन पर है यहाँ पर कटनी वेब, फोर डाउन पर है एनी ओनिल, फाइव डाउन पर अमंडा वेलिंगटन, सिक्स डाउन पर इली फैलकॉनर, ठीक है। फिर यहाँ पर तीन बॉलर इनकी जेमा बार्ट्सवाई, ठीक है, मेगन स्कट और डार्सी ब्राउन, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का प्लेइंग इलेवन गाइस आपको यहाँ पर साउथ ऑस्ट्रेलियन वुमेन का खेलता दिख सकता है। बाकी इनके पास बेंच पर समंथा बेट्स हैं, काफ़ी अच्छी फास्ट बॉलर, ठीक है, इनको टीम चाहे तो खिला सकती है, और मैडी पेना भी एक अच्छी ऑलराउंडर है, ठीक है। तो इनकी टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रही है, ठीक है। और यहाँ पर हो सकता है गाइस मे बी इन दोनों में से कोई एक आपको खेलता भी दिख जाए, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म प्लेइंग इलेवन नहीं है, लेकिन गाइस एक्सपेक्टेड यही है कि कुछ इसी इसी तरीके का आपको प्लेइंग इलेवन खेलता दिख सकता है, ठीक है। अब चलिए गाइस यहाँ पर हम साउथ ऑस्ट्रेलिया वुमेन के यहाँ पर प्लेयर्स के लास्ट सीजन के स्टैट्स देख दे, देख लेते हैं, ठीक है। इसमें मैक्सिमम प्लेयर के स्टैट्स हैं गाइस जिनका परफॉर्मेंस लास्ट सीजन अच्छा रहा था। सबसे पहले रन्स में देखेंगे तो यहाँ पर करटनी बेब इनके टॉप रन स्कोरर थी, आठ मैचेस में इन्होंने तीन सौ सड़सठ रन किए थे पैंतालीस के कमाल के एवरेज के साथ। ब्रिजेट पैटरसन ने आठ मैच में दो सौ अट्ठासी रन किए थे छत्तीस के एवरेज के साथ। ईमा डे ब्राउगे ने आठ मैच में दो सौ सतासी किए थे पैंतीस के एवरेज के साथ। जोसेफाइन डोले ने आठ मैच में दो सौ तैंतालीस किए थे चौंतीस के एवरेज के साथ। एनी ओनिल ने आठ मैच में एक सौ पैंतीस किए थे उन्नीस के एवरेज के साथ। और इली फैलकॉनर ने आठ मैच में एक सौ तीन रन किए थे चौंतीस के एवरेज के साथ, ठीक है। विकेट्स में देखेंगे तो इली फैलकॉनर जिनका सिलेक्शन कुछ भी नहीं है गाइज, ये कमाल की आपके लिए डिफरेंशियल पिक बनेगी। आठ मैच में चौदह विकेट थे इनके नाम पर, टीम के टॉप विकेट टेकर थी। बाकी जेमा बार्ट्सबी के आठ मैच में ग्यारह विकेट और समंथा बेट्स के भी आठ मैच में ग्यारह विकेट थे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा।
बाकी गाइज अब हम दूसरी टीम पर आते हैं, विक्टोरिया वुमेन की हम यहाँ पर प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन डिस्कस करते हैं। तो इनके लिए गाइस आपको यहाँ पर सोफी मोलिन्यूक्स, इनकी कैप्टन जो कि लास्ट सीजन नहीं खेली थी, इस सीजन खेलने वाली है, फिट हो चुकी है, ये आपको ओपनिंग करती दिखेगी यहाँ पर एम्ब्लोज के साथ। वन डाउन यहाँ पर आ सकती है एलिस पेरी, टू डाउन पर किम गार्थ, थ्री डाउन पर निकोल फाल्तुम, फोर डाउन पर यहाँ पर एनेबल सदरलैंड, फाइव डाउन पर टेस फ्लिंटॉफ, ठीक है, सिक्स डाउन पर यहाँ पर रिहाना ओडोनेल, ठीक है, सेवन डाउन पर इला हेवर्ड, एट डाउन पर रयास मैकेना और नाइन डाउन पर सैम बेट्स, ठीक है। यहाँ पर मैक्सिमम गाइज 99% चांसेस यही है कि आपको यही प्लेइंग इलेवन खेलता दिखे और बेंच पर आपको सोफी रेड और सोफी डे देखने को मिल सकती है, ठीक है। बाकी गाइज अब यहाँ पर हम विक्टोरिया वुमेन के लास्ट सीजन के स्टैट्स पर आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो रन्स में तो निकोल फाल्तुम ने सात मैच में एक सौ नवासी रन किए थे इकतीस के एवरेज के साथ, काफ़ी अच्छा खेली थी। बाकी एलिस पेरी ने नौ, दो मैच, दो ही मैच खेली थी लेकिन एक सौ बत्तीस रन किए छियासठ के एवरेज के साथ। किम गार्थ ने सात मैच में एक सौ ग्यारह किए पंद्रह के एवरेज के साथ। मैनिकले ब्लोज ने पाँच मैच में एक सौ छः रन किए इक्कीस के एवरेज के साथ। इला हेयर्ड ने पाँच मैच में बासठ रन किए पंद्रह के एवरेज के साथ। रियास मैकेना ने चार मैच में साठ रन किए पंद्रह के एवरेज के साथ और एनेबल सदरलैंड ने दो मैच में संतावन रन किए अट्ठाईस के एवरेज के साथ, ठीक है। बाकी विकेट्स में देखेंगे तो सैम बेट्स इनकी टॉप विकेट टेकर थी, बहुत कमाल की स्पिन बॉलर है, सात मैच में इनके नाम पर सोलह विकेट था। उसके अलावा किम गार्थ के सात मैच में सात विकेट, मैकेना के चार मैच में छः विकेट, इला हेयर्ड के नौ तीन मैच में तीन विकेट, सोफी डे के सात मैच में तीन विकेट और सदरलैंड के दो मैच में दो विकेट थे, ठीक है। तो ये गाइस हमने विक्टोरिया वुमेन के भी जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर्स थे जिनका परफॉर्मेंस लास्ट सीजन अच्छा रहा था उनके भी हमने स्टैट्स डिस्कस कर लिए। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा हमें हमें डिस्कस करना था सारा हमने एकदम अच्छे से डिस्कस कर लिया है। तो होपफुली गाइज वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को गाइज जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और गाइस अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। अब चलिए गाइस यहाँ पर हम अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं। गाइज़ यहाँ पर टीम डिस्कस करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, गाइज़ आपको इसी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना टेलीग्राम चैनल का लिंक के साथ एक बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन जिसमें मैं ऑलमोस्ट वन ईयर से खेल रहा हूँ, 1WIN, बहुत ज़्यादा जेन्युइन एकदम ट्रस्टेड बैटिंग एप्लीकेशन है गाइज, जिसमें ऑलरेडी मैं 23 Lakhs तक की विनिंग कर चुका हूँ। सारा आपको विनिंग प्रूफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो इस कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन का भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का लिंक के नीचे। तो आप सब लोग चाहे तो यहाँ पर गाइज उस लिंक पर क्लिक कर कर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और साइन अप कर सकते हैं मेरे Promo Code को यूज़ करके, ठीक है। और deposit कर सकते हैं गाइस, आपको अच्छा खासा बोनस भी मिल जाएगा अगर deposit करते वक्त भी मेरा Promo Code आप यूज़ करते हैं तो, ठीक है। बाकी बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन है, आप एक बार ज़रूर खेल कर देखिए गाइस, ये एप्लीकेशन आपकी लाइफ चेंज कर सकती है, ठीक है। आप खुद ही सोचिए, मैं खुद वहाँ से 23 Lakhs जीता हूँ, आप भी बहुत अच्छा जीत सकते हैं गाइस। और मैं आपको रेगुलर बेसिस पर Betting Prediction भी प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है, जो कि कमाल की रहती है, ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट सही जाती है। तो आप चाहे तो मेरी Betting Prediction के साथ खेलकर भी काफ़ी तगड़ा जीत सकते हैं, ठीक है।
बस आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करिए, एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, ठीक है, साइन अप करिए, promo code S K eleven expert use करके deposit करिए और बेट लगाना स्टार्ट कर लीजिए। और डिटेल में जानना one win one win betting application के बारे में तो ऑलरेडी मैं काफ़ी सारे वीडियोज़ बना चुका हूँ, आप लोग वीडियो देख लीजिएगा हमारे चैनल पर से जाकर, आप अच्छे से 1WIN के बारे में जान पाएंगे, ठीक है। बाकी अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी टीम डिस्कस कर ले कर लेते हैं। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे, जहाँ पर आपको निकोल फाल्तुम और जे डोले दो प्लेयर खेलती दिखेगी, ठीक है। निकोल फाल्तुम थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर इनका नीचे रहेगा, यहाँ पर डोले के मुकाबले फाल्तुम थ्री से फोर डाउन आ सकती है और डोले वन डाउन आ सकती है, ठीक है। और लास्ट सीजन दोनों अच्छा खेली थी, लेकिन फिर भी गाइस यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर थोड़ा डोले का ऊपर है और ज़्यादा अच्छी प्लेयर मुझे डोले लगती है as compare to Faltum. No doubt Faltum भी अच्छी है, आप उनको भी ले सकते हो, आपके लिए ज़्यादा सेफ है, लेकिन मैं डोले के साथ जाना पसंद करूँगा, ठीक है। अब आते हैं गाइस बैटर सेक्शन पर, जहाँ पर सबसे पहले मैग लेनिंग जो कि हाईली सिलेक्टेड है, नहीं खेलने वाली है, ठीक है। यहाँ पर आपको खेलती दिखेगी ब्रिजेट पैटरसन, बहुत इंपॉर्टेंट बैटर टीम की ओपनिंग पर। किम गार्थ यहाँ पर विक्टोरिया वुमेन की बहुत इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर, वैसे आयरलैंड की वुमेन टीम की प्लेयर रह चुकी है गाइस, आयरलैंड के लिए खेल चुकी है, लेकिन अब ये ऑस्ट्रेलिया में खेलती है क्रिकेट, बहुत अच्छी ऑलराउंडर है, ठीक है। फिर गाइस पेना के थोड़ी खेलने के कम चांस, ब्लोज हैं ओपनिंग पर, लेकिन उतना मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। ईमा डे ब्रागो काफ़ी अच्छी डिफरेंशियल पिक, लास्ट सीजन काफ़ी तगड़ा खेली। एनी ओनेल को मैं ज़्यादा नहीं रिकमेंड करूंगा, ठीक है। उसके अलावा नीचे से ज़्यादा ध्यान नहीं देना। मैं अभी के लिए पैटरसन, किम गार्थ और यहाँ पर गाइस ईमा डे ब्रागो को ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपके पास यहाँ पर एनी ओनल को मैं ज़्यादा नहीं रिकमेंड करूँगा, लास्ट सीजन कुछ उतना भी खास नहीं खेली थी, ब्लोज को भी नहीं, ठीक है। और ज़्यादा कुछ ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है। तो सिंपली आप इन्हीं तीनों बैटर को अपनी टीम में लेकर जा सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं गाइस ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहां पर आपको मिलेगी पैरी, ठीक है, जो कि नो डाउट वर्ल्ड की one of the best allrounder है, ठीक है। अभी बॉलिंग थोड़ा कम करने लगी है, लेकिन एज अ बैटर भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। और पता नहीं बॉलिंग भी अगर करने का मन हुआ तो कर सकती है। मैगराथ अभी ऑस्ट्रेलिया वन की सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर में से एक है, ठीक है। इस टीम के वाइस कैप्टन भी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है। बाकी फिर सदरलैंड भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर उभरती हुई ऑलराउंडर है, ये भी काफ़ी अच्छा कर सकती है, ठीक है। फिर गाइस करटनी वेब है, लास्ट सीजन काफ़ी तगड़ा खेली थी, टॉप रन स्कोरर थी साउदर्न यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन वुमेन की, ठीक है, इनको आप ले सकते हैं। Falconer guys game changer pick है, सिलेक्शन देखिए गाइस मात्र तीन परसेंट, लास्ट सीजन टीम की टॉप विकेट टेकर, साथ में रन्स करना भी जानती है, बहुत कमाल की प्लेयर है, ठीक है। बाकी फ्लिंटॉप भी ठीक प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकती है, लेकिन ऑप्शन बहुत सारे हमारे पास, जिसलिए मैं उतना ज़्यादा उनको रिकमेंड नहीं करूंगा। मेरे हिसाब से गाइज यहाँ पर पैरी, मैगराथ, सदरलैंड, वेब और फैल्कोनर, ठीक है, पांच ऑप्शन है आपके पास, इन पांच में से किसी चार को सेलेक्ट करिए, ठीक है। मैं सबसे पहले मैगराथ को लूँगा और सदरलैंड को लूँगा, ये दोनों मेरी टीम में पक्का रहेगी, बिकॉज इन दोनों के हाईली चांसेस हैं कि पूरे ओवर भी ये डालेगी, साथ में रन्स भी करेगी। फिर गाइज यहाँ पर पैरी आती है, जो कि जिनका ज़्यादा रोल बैटिंग से रह सकता है, वेब का भी ज़्यादा रोल बैटिंग से रह सकता है, फैल्कोनर बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकती है। मैं नेक्स्ट गाइज यहाँ पर ले रहा हूँ फैल्कोनर को, इनके ऑलराउंडर एबिलिटी को देखते हुए। अब मुझे पैरी और वेब में से किसी एक को लेना है, यहाँ पर कंफ्यूजिंग है गाइस किसे लूँ, लेकिन अभी के लिए मैं एक्सपीरियंस को देखते हुए पैरी के साथ जा रहा हूँ। लेकिन गाइस क्रटनी बेब भी बहुत अच्छी प्लेयर है, लास्ट सीजन बहुत तगड़ा खेली थी, तो आपको इनको भी लेना हो तो आप ले सकते हैं। ज़्यादा सेफ जाना हो फैलकॉनर की जगह वेब कर लीजिए अगर आपको रिस्क नहीं लेना हो तो, ठीक है। बाकी अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर, जहां पर आपको Megan Schutt, Amanda Wellington, Sophie Molineux, Jemma Barsby, ठीक है, ये चार प्लेयर। उसके अलावा सैम बेट्स, ये पांच प्लेयर, नीचे से डार्सी ब्राउन, ठीक है। उसके अलावा गाइज यहाँ पर एक और सैम बेट्स है, यहाँ पर ये समंथा बेट्स है, ठीक है। और नीचे से और ज़्यादा किसी पर ध्यान मत दीजिए, हे, हेवार्ड भी अच्छी है लेकिन ऑप्शन बहुत सारी है हमारे लिए, इसलिए अभी हम उतना ध्यान नहीं देंगे। यहाँ पर गाइज मैं वेलिंगटन, मॉलिन्यूक्स और स्कट को ले रहा हूँ, लेकिन डिफरेंशियल पिक्स में बार्स भी है, काफ़ी अच्छी स्पिनर, इनको ट्राई कर सकते हैं। उसके अलावा गाइज ये एस बेट्स, गाइस कमाल की ये स्पिनर है, लास्ट सीजन की टॉप विकेट टेकर है, इनको लेने का मुझे बहुत मन है लेकिन मैं नहीं ले पाऊंगा। सिलेक्शन देखिएगा इस मात्र तीन परसेंट, ये गेम चेंजर आपके लिए बन सकती है, ठीक है, आप इनका ध्यान रखिएगा। बाकी डार्सी ब्राउन भी अच्छी स्विंग बॉलर हैं, इनको भी आपको कंसिडर करना हो तो कर सकते हैं ग्रैंड लीग टीम में, ठीक है। उसके अलावा एस बेट्स अगर खेलती है ये भी, तो ये भी काफ़ी अच्छी है, मैकेना भी ठीक है, काफ़ी सारी अच्छी अच्छी प्लेयर्स हैं गाइज, लेकिन हम सभी को तो नहीं ले सकते। और ये तीनों बॉलर मेरे हिसाब से मस्ट पिक है, तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Megan Schutt fast bowler, Wellington leg spinner, Molineux तो ओपनिंग के साथ आपको रन्स भी करके देगी, ठीक है। तो गाइज ये बनता है हमारा अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें अगर सीवीसी के मैं बेस्ट ऑप्शन की बात करूँ ना, तो यहाँ पर आपके पास सोफी मोलिन्यूक्स, तहिलिया मैगराथ, ठीक है, एनेबल सदरलैंड, किम गार्थ, ये चार प्लेयर मैं अभी के लिए आपको सीवीसी के लिए रिकमेंड करूंगा, जो कि चार सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है जिस मैच में आपके लिए सीवीसी की ऑप्शन रह सकती है। मुझसे पूछेंगे मैं अपनी कैप्टनसी दूंगा सोफी मोलिन्यूक्स को और वाइस कैप्टनसी दूंगा तहलिया मैगराथ को। आपको रिवर्स करना हो रिवर्स आप कर सकते हैं, नो डाउट कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी सदरलैंड, किम गार्थ, ये दोनों भी आपके पास काफ़ी अच्छी सीवीसी का ऑप्शन है, आप उनको भी कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइज ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो, अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम अपडेट आपको वहां पर मिल जाएगी गाइस, ठीक है। वैसे मैं आपको टीम कॉपी पेस्ट करना रिकमेंड नहीं करता हूँ, फिर भी गाइस आप एक बार मेरी फाइनल टीम जरूर देख लीजिएगा, उससे आइडिया लेकर आप खुद का डिसीजन ले सकते हैं और बेस्ट से बेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस मैच में बहुत कमाल कमाल की आपके लिए डिफरेंशियल पिक्स हैं, तो आप उन सबको यहाँ पर अपनी ग्रैंड लीग टीम्स में जरूर ट्राई करिएगा और मैक्सिमम से मैक्सिमम कॉम्बिनेशन बनाने की ट्राई करिएगा, ठीक है। तो बस गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव रही होगी और गाइज आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और गाइज अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आप आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द गाइज मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।